नमस्कार। Pranvayu Aur Van, वृक्ष कहते रहे हमें बचाओ, प्राणवायु पाओ। कटते वन, उगते कंक्रीट के जंगल, विकसित समाज, प्राणवायु का संकट। फैली महामारी विश्व पर है भारी। घुटती साँसें, विकसित सभ्यता भी हारी। दोस्तों, आज स्थिति कुछ ऐसी ही हो गई है। आधुनिकता की दौड़ में हम अपनी संस्कृति एवं परंपरा को पीछे छोड़ देने का परिणाम भुगत रहे हैं। जिस संस्कृति में पूरी प्रकृति, जल, वायु, वन, धरती आदि की पूजा होती है, आज वहीं पर उसका लगातार दोहन हो रहा है, उसकी उपेक्षा की जा रही है। इसने पूरी मानव जाति की अस्मिता पर ही एक प्रश्न चिन्ह लगा दिया है। जहाँ पर वृक्षों में बरगद, पीपल, तुलसी, बेल और सर्वरोग हरो निम्ब यानी नीम, सभी रोगों को दूर करो ऐसी कहकर के उनकी पूजा की जाती थी। आज वहीं पर प्रकृति को पूजनीय मानने वाली यह संस्कृति कितनी प्रासंगिक थी और आज भी है, इसका अनुभव हम आज कर रहे हैं। फिर एक एक सांसों का संघर्ष जीवन मृत्यु का प्रश्न बनता चला जा रहा है। ऐसे में हमें गंभीर चिंतन करने की आवश्यकता है कि आखिर क्यों समस्या हमारे सामने है, वृक्षों का संरक्षण क्यों नहीं हो रहा, जबकि हम जानते हैं कि ये वृक्ष ही हमारी प्राणवायु का उत्पादन करते हैं। इस पर गंभीर चिंतन करने के लिए हमारे स्टूडियो में आज दो मेहमान उपस्थित हैं। आइए हम इनका परिचय करा दें। सबसे पहले मैं परिचय करती हूँ, पहले मैं अतिथि से चैताली दीक्षित जी, जो कि सहायक प्रवक्ता जूलॉजी सेंट एंथनी उच्चतर माध्यमिक स्कूल की हैं।
नमस्कार।
ये लेखिका हैं, कवयित्री हैं एवं पर्यावरण संरक्षण संबंधी जागरूकता फैलाने के लिए लगातार बीच-बीच में कार्यक्रम भी करती हैं। आपका इस स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार।
नमस्कार नलिता जी, नमस्कार।
हमारे दूसरे मेहमान हैं इह सिंह खियतांग, जो कि हमारे युवा प्रतिनिधि हैं आज के युग के। ये हैं प्रवक्ता हिंदी शिलोंग कॉलेज उच्च, उच्चतर माध्यमिक, उद्घोषक आकाशवाणी शिलोंग, लेखक, कवि एवं समाज सेवी, साथ में ये शोधकर्ता हैं नेहू के। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद धन्यवाद।
तो समय न गवाते हुए आइए हम अपनी परिचर्चा को आरंभ करते हैं। तो सबसे पहले जैसे वन जैसे है, हम लोग किस्मत वाले हैं कि मेघालय में वन ही बने हरियाली है और काफ़ी खूबसूरत वादियाँ हैं, मन रम जाता है इसको देख करके। फिर भी यहाँ पर भी संकट थोड़ा कम तो है, लेकिन आने वाले की आशंका है।
जी।
तो पहले इस पर बात बाद में करेंगे। आइए सबसे पहले हम चैताली जी से जानते हैं कि आज पूरे विश्व में जो है पर्यावरण असंतुलन के जो बादल हैं वो मंडरा रहे हैं और उनके संरक्षण की बात के लिए संग, लगातार संगोष्ठियाँ हो रही हैं, लगातार परिचर्चाएँ हो रही हैं विश्व स्तर पर। फिर भी उसमें गंभीर जो है समस्या बनी हुई है, इसके क्या कारण है?
अनीता जी, आपका प्रश्न बहुत ही सुंदर प्रश्न है। अ, मेरे ख्याल से जो प्रकृति का असंतुलन हुआ है वो एक मुख्य कारण की वजह से हुआ है। जो संपूर्ण भौगोलिक क्षेत्र है किसी भी देश का या किसी भी राज्य का और जो वन्य आच्छादित क्षेत्र है, इन दोनों के बीच का जो रेशियो है वो वन is to three होना चाहिए।
जी। हम्म हम्म। हम्म। उनका अनुपात जो है वो कम होता चला जा रहा है।
अनुपात, हाँ, वो वो नॉर्मली 33.33% होना चाहिए, जो विगत कई वर्षों में वो घट करके 21 से 25 प्रतिशत ही रह गया है।
हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
तो जब वन्य आच्छादित क्षेत्र कम होते जा रहे हैं तो स्पष्ट है कि हमारे पास जो है वन्य जीवों विलुप्त हो रहे हैं, क्योंकि वन कट रहे हैं, वन प्राणी खत्म हो रहे हैं, औषधीय पौधे खत्म हो रहे हैं और बहुत सारी जो लकड़ियाँ हैं वो कट नष्ट हो रही हैं और बहुत सारे जो हैं वो क्या कहते हैं जलवायु में परिवर्तन आ रहा है इसकी वजह से, प्राणवायु का बैलेंस बिगड़ रहा है, यानी ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का बैलेंस भी हाँ बिगड़ रहा है।
हाँ। वन प्राणी खत्म हो रहे हैं। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। यहाँ मेघालय में भी तो जो है मौसम में परिवर्तन आया हुआ है।
जी मैम, अ, पिछले जो है 5-6 साल से हम इसका जो है तीव्रता देख रहे हैं कि ब- हम जैसे शिलोंग जैसे शहर में जो ठंडे और अ, बारिश से घिरे हुए, पूरे साल में बारिश से घिरे हुए थे, आज जो है हम देख सकते हैं कि बारिश कितने कम हो गए हैं, गर्मी कितने बढ़ गई है।
यह सिंह? हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हाँ, तो चैताली जी आप कुछ कह रही थी।
हाँ, वही उसी उस इन्हीं की बातों को मैं सहमति दे रही हूँ कि ये सिर्फ इस वजह से हो रहा है क्योंकि वो जो रेशियो है, अनुपात है वन आच्छादित क्षेत्र और संपूर्ण भौगोलिक क्षेत्र का, वो
हम्म हम्म।
जी।
हम्म।
धीरे-धीरे कम होता जा रहा है, जिसकी वजह से जो वर्षा है कम होने का, वो भी उसी के कारणों की वजह से है।
हम्म हम्म हम्म। और जहाँ वर्षा नहीं होती वहाँ वर्षा हो रही है।
वहाँ वर्षा हो रही है,
जी, जी।
हम्म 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 हम्म।
जलवायु परिवर्तन हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये प्राकृतिक असंतुलन को दिखा रही हैं।
सबसे पहले तो धरती का तापमान बढ़ रहा है, ग्लेशियर पिघल रहे हैं।
बिल्कुल, और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारे नेचर के पास जो है हमारी ज़रूरत के लिए तो है, लेकिन हमारे लालच के लिए नहीं है।
हम्म हम्म। बहुत अच्छी बात कही है।
हाँ, nature has enough for need but not for our greed.
Very good.
हाँ, तो लालच के लिए उसके पास कोई जगह नहीं है और प्रकृति तो स्वयं में पुनर्निर्माण करती है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। बहुत अच्छी बात कही आपने।
हाँ, वो वो संतुलन स्वयं बनाए रखती है।
हम्म।
अगर मनुष्य अपनी आवश्यकताओं के हिसाब से प्रकृति का दोहन करे तो समय समय पर प्रकृति अपने आप अपने को नव निर्माण करती रहती है।
हम्म। हम्म हम्म।
जैसे जीवों का नव निर्माण होता है, वन लकड़ियों का होता है, पेड़ पौधों का होता है, औषधीय पौधों का होता है, मिट्टी का होता है, तो और ऑक्सीजन का
हम्म। जी। हम्म। हम्म। सबसे बड़ी बात तो ऑक्सीजन का निर्माण होता है, जो कि
जी, जी।
नवनिर्माण होता है।
हमारे फ्री ऑफ कॉस्ट है हमारे पास,
Free of cost.
Exactly, exactly, exactly सही बोला आपने, बिल्कुल सही बोला।
है ना?
हाँ।
जी।
आज एक एक ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए जो है संघर्ष है, और आज हमारे पास वृक्ष हो, वृक्ष अगर पर्याप्त मात्रा में होते तो ये संघर्ष नहीं होता प्राणों का,
या हाँ। हाँ।
जी।
बिल्कुल नहीं होता, बिल्कुल नहीं होता।
है ना?
जागरूकता अगर हमारे अंदर है कि हमें अगर एक वृक्ष काट रहे हैं और दस लगा रहे हैं तो हमें कभी इस तरीके की चिंताओं का सामना करना नहीं पड़ता।
जी। नहीं पड़ता मुझ आज के दिन है।
इसीलिए गहन चिंतन का विषय आज के दिन में है, आज के
और क्या जनसंख्या की वृद्धि होना जो है इसका पर्यावरण असंतुलन का मुख्य कारण है, वनों की कमी होना, है ना?
ये बिल्कुल बिल्कुल ये ये मुख्य ये मुख्य वजह है।
हम्म।
जैसे जैसे जनसंख्या में विकास होता है तो मनुष्य की आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए मनुष्य किधर की तरफ देखता है? वन की तरफ देखता है, वन को ही काटता है।
हम्म। जी।
हाँ, रास्ते बनाता है, शहर बनाता है और नए नए शहर का निर्माण करता है, तो वृक्षों को काटता है, वनों को काटता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
और इस ये सब करने के स्थिति में आ, बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है पारिस्थितिक तंत्र पे, जिसको हम कहते हैं इकोसिस्टम।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
हमारा इकोसिस्टम इम्बैलेंस हो जाता है और किसी भी जगह का इकोसिस्टम का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि
हम्म हम्म। जी।
जी।
पारिस्थितिक तंत्र में पारिस्थितिक सेवाएं होती हैं, इकोलॉजिकल सर्विसेज होता है।
हम्म। हम्म हम्म।
जैसे परागण होता है, पॉलिनेशन, ये उसका भाग होता है।
हम्म हम्म।
मिट्टी का कटाव होता है, सॉइल इरोजन को रोकना,
जी जी।
जी, जी।
वो भी वो भी पारिस्थितिक सेवाओं में आता है।
हम्म हम्म।
जैसे पानी का छन्ना होता है, भूमि के अंदर पानी जाता है, जल स्तर को मेंटेन करता है, वो भी आपका इकोलॉजिकल सर्विसेज में आता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल सही।
और फिर जैसे आपका ये मत्स्य पालन है, वो भी इकोलॉजिकल सर्विसेज में आता है।
हम्म।
तो ये सारी सारी सेवाएं प्रभावित हो
सारा एक चक्र है, ये एक दूसरे के साथ ये सूत्र जुड़े हुए हैं
जी, जी।
जाती हैं, बिल्कुल सारी सेवाएं प्रभावित होती हैं और <clears throat> जिसका खामियाजा अंत में हम ही को उठाना पड़ता
इसमें। हम ही को उठाना
जी।
है, हम ही को उठाना पड़ता है, राइट।
पड़ता है। अ, ये सिंह, आप क्या कहते हैं कि यहाँ पर भी जो विकास का विकास तो हुआ है पूर्वोत्तर क्षेत्र में,
जी, जी मैम।
जी।
है ना, लेकिन उसके नाम पर काफी दोहन हुआ है।
जी। जी, हम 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 अ, केवल मेघालय में नहीं, हम पूरे देश में, पूरे विश्व में देख अ, पा रहे हैं कि विकास के नाम पे पूरे जो है पर् पर्यावरण के है जो है उसको बहुत दोहन हो रहा है।
हम्म हम्म।
और मेघालय में भी देखा जा सकते हैं हम कि विकास के नाम पे इसी तरह का जो है जी, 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 जी।
बड़े बड़े पहाड़ छोटे कर दिए गए हैं, काट दिए गए हैं, है ना?
जी। जी।
और वृक्ष को इतनी तेजी से काटा गया है रास्ते में कि पहाड़ के पहाड़ लुढ़क करके चले
जी, जी।
कभी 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 मैं बहुत पहले 14-15 साल पहले आई थी शिलांग में, और जब हम शिलांग से गुवाहाटी की तरफ जाते थे तो बहुत सारे वन क्षेत्र होते थे।
आते हैं।
जी।
हम्म।
और आज जब हम जाते हैं तो उसमें से मेरे ख्याल से तो शायद तीस से चालीस प्रतिशत वन क्षेत्र समाप्त हो चुके हैं।
हम्म।
विकास की तरफ लोग अग्रसर, नए नए ढाबा बन रहे हैं, नए नए किनारे किनारे की तरफ एरिया को विकसित किया जा रहा है
जी जी जी।
हम्म।
टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने के लिए।
हम्म।
तो इससे भी बहुत प्रभाव पड़ा है हमारे जो है लोकल क्षेत्रों में और भारत देश में और ग्लोबली ऑल्सो बहुत
जी।
हम्म हम्म।
ज़्यादा प्रभाव पड़ा है।
बहुत ज़्यादा प्रभाव।
और और इसका निगेटिव इम्पैक्ट पड़ा है, पॉजिटिव नहीं पड़ा है।
हम्म।
जी जी।
तो ये जैसा कि आप कह रही हैं कि जनसंख्या वृद्धि एक मुख्य कारण, ये हम सब जानते हैं,
बहुत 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 बड़ा।
जी।
क्योंकि जनसंख्या तो बढ़ रही है,
हम्म हम्म।
बढ़ रही है।
लेकिन धरती जो है हमारे पास सीमित है।
बिल्कुल।
जी जी।
उसी सीमित क्षेत्र में ही हमें अब रहना है उस सारी जनसंख्या को, आबादी को,
जी।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ।
है ना।
हम्म हम्म।
अब पहाड़ी स्थान जैसे उस पे जो घर का बनना, तो एक के ऊपर जो घर बने जा रहे हैं, तो जहाँ वो जंगल थे, जहाँ वो
हम्म।
हम्म हम्म।
वन थे, उसको काट करके वो रिहायशी मकान बना दिया गया है
और उससे उससे मिट्टी का कटाव भी हो रहा है।
जी जी।
और वो खेती की जमीन कम होती चली जा रही है।
हाँ, खेती की ज़मीन कम होती जा रही है।
जी जी।
ये एक मुख्य समस्या है कि जनसंख्या को खाने के लिए जो फसल चाहिए
हाँ, बहुत बहुत बड़ी समस्या है। हम्म। हाँ।
जी।
वो खेती की भूमि पर वो रिहायशी मकान बन रहे हैं और
बन रहे हैं।
मकान बन रहे हैं।
कारखाने बन रहे हैं,
जी।
बिल्कुल बिल्कुल।
है ना, जनसंख्या की आपूर्ति के लिए।
आधुनिक आधुनिकीकरण के जो रास्ते खुल रहे हैं नए नए, इसमें इसमें जो है हमारा प्राकृतिक जितने भी संसाधन हैं इनको धीरे धीरे नष्ट किया जा रहा है।
हम्म।
जी।
हाँ, इसको कहीं ना कहीं से योजना बनानी पड़ेगी।
बिना सोचे समझे, बिना सोचे समझे, बिना सोचे
हाँ, बिना सोचे समझे जो आपने
जी जी।
समझे, हाँ।
कि हमको ये सुनियोजित करना पड़ेगा, निश्चित करना पड़ेगा
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ।
पड़ेगा।
कि जो आबादी जो आबादी रहने आ रही है, जिसके लिए हम क्षेत्रफल कम कर रहे हैं प्रकृति का, तो किस प्रकार से उसकी भरपाई की जाए।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ। भरपाई की जाए, हाँ, भरपाई की जाए, बिल्कुल सही बात कहा आपने।
तो वन क्षेत्र और शेष भूमि का संतुलन बिगड़ने का कारण पर्यावरण आपने बताया, और उसका भयावह रूप किस प्रकार से सामने आ रहा है?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। जैसा मैंने अभी आपको बताया कि पारिस्थितिक तंत्र बिल्कुल प्रभावित होता है और पारिस्थितिक
हाँ, वो तो बताया आपने, मौसम।
जी।
सेवाएं, हाँ सेवाएं होती हैं।
हम्म।
तो ये जब हम बिल्कुल बेसिक स्तर से देखना शुरू करें कि जब इकोलॉजिकल इम्बैलेंस होता है और इकोलॉजिकल सर्विसेज जो होती हैं वो प्रभावित होती हैं, तो यही छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं वो बड़े रूपों में सामने आती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे सॉइल इरोजन जब होगा तो ये धीरे धीरे बाढ़ को भी जन्म देगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, और फिर ये जो है प्रकृति में आपकी ये कुछ गैस होती हैं जो बहुत ही विषैली होती हैं
हम्म।
जी जी।
और ये ये वातावरण को दूषित करती हैं और तापमान बढ़ाती हैं, जिनको हम ग्रीन हाउस गैसेस कहते हैं।
जी। हम्म। हम्म हम्म
जैसे मीथेन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गए।
हम्म। हम्म।
तो जब ये जब ये वायुमंडल में ये गैस आती हैं और अपने अनुपात से ज़्यादा मात्रा में आती हैं, तो ये हमारे वायुमंडल का तापमान बढ़ा देती हैं, जिसको हम लोग कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जी।
हम्म हम्म हम्म।
और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो सामान्य औसत तापमान होता है किसी भी क्षेत्र का, जब वो बढ़ता है, एक से दो डिग्री भी बढ़ता है, तो ग्लेशियर्स पिघलने लगते हैं।
हम्म हम्म।
ग्लेशियर्स पिघलते हैं तो जल स्तर बढ़ता है समुद्र का।
तो जब समुद्र का जल स्तर बढ़ेगा तो वो तटीय क्षेत्रों का कटाव करेगा।
हम्म, हम्म, बहुत सुंदर।
हाँ।
ये एक दूसरे का जो है ना, एक दूसरे से एकदम सम, वो है सूत्रों में जैसे पिरोए बेटा है ना?
हाँ। हाँ हाँ, तटीय क्षेत्रों का कटाव कर देगा।
उत्तराखंड के बाढ़ का जो है आए दिन आए वाले बाढ़, है ना?
बिल्कुल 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 बिल्कुल। और फिर छोटे टापू जो होते हैं, आप एक टापू जो होता है ना, वो अपने आप में पूरा एक इकोसिस्टम होता है।
हम्म। हम्म।
वहाँ वन्य जीव होते हैं, पौधे होते हैं, पेड़ होते हैं, उनका एक बैलेंस होता है, चक्र होता है, बैलेंस होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो पूरा का पूरा टापू जो है जलस्तर बढ़ने से डूब जाता है।
डूब जाता है।
तो ये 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 क्या हुआ?
हम्म।
ये वन्य जीवों का विनाश हुआ, वन्य पौधों का विनाश हुआ, समूल विनाश हुआ।
समूल समूल विनाश हुआ।
हाँ, तो इसीलिए धीरे धीरे आज आज हमारे कितने सारे जानवर धीरे धीरे विलुप्त होते जा रहे हैं या विलुप्त की कगार पे बह, हाँ, इंडेंजर्ड स्पीशीज़ में आ गए हैं।
हम्म। कगार पे हैं। हम्म। हम्म हम्म।
बहुत सारे वन्य पौधे भी इंडेंजर्ड स्पीशीज़ में आ चुके हैं आज के डेट में।
हम्म।
और सबसे ज़्यादा जो प्रभावित चीज़ है वो है ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का बैलेंस।
बैलेंस, हाँ, ये इसी पर ही है, तो इसी का ही संकट है ना, मानव जाति पर
बिल्कुल, ये बहुत
जी, जी।
इसी का संकट गहराया हुआ है, है ना?
बड़ा बहुत बड़ा संकट है। हाँ।
तो अब उसके साथ साथ हम आगे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं कि पूरे भारत और पूर्वोत्तर राज्यों में वनों की स्थिति क्या है, थोड़ा सा इस पर प्रकाश डाल दीजिए आप।
हाँ। जी अ, पूरे भारत में अगर हम दे, देखें, नॉर्मली अगर देखें तो जैसा मैंने पहले कहा कि 1988 में एक वन नीति तैयार की गई थी और जिसके हिसाब से, जिसकी रिपोर्ट के हिसाब से कहा गया था कि किसी भी भौगोलिक क्षेत्र और वन आच्छादित क्षेत्र का अनुपात वन is to three होना चाहिए, जो कि अब घटते घटते इक्कीस से पच्चीस प्रतिशत रह गया है।
हाँ। हम्म हम्म। काफ़ी चिंताजनक है।
काफ़ी चिंताजनक है। हालांकि जो हालिया रिपोर्ट आई है और एक वन जो है सर्वेक्षण, भारतीय वन सर्वेक्षण है, वो उसको उन्नीस सौ सत्तासी में शुरू किया गया था, 1987 में शुरू किया गया था।
हम्म। जी जी।
वो हर दो वर्षों में एक पर्टिकुलर मतलब पूरे भारत का राज्य दर राज्य और पूरे भारत का वन सर्वेक्षण किया जाता है, जहाँ पे वन्य जीवों, वन्य पौधे हैं, औषधीय पौधे हैं, जलवायु है, मिट्टी है, सबके सबके रिपोर्ट तैयार की जाती है और ये रिपोर्ट हर दो साल में प्रकाशित की जाती है।
हम्म। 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 जी।
तो जो हालिया रिपोर्ट आई है वो है आपका 2019 की रिपोर्ट आई है।
हम्म हम्म।
तो 2019 की रिपोर्ट जो कहती है, अगर हम इसको 2017 के रिपोर्ट से कंपेयर करें तो उसमें जो हमारा वन आच्छादित क्षेत्र है उसमें बहुत सामान्य से वृद्धि हुई है, 0.56% की वृद्धि हुई है, बहुत सामान्य से वृद्धि हुई है।
हम्म। अच्छा।
और जो पूरा भौगोलिक क्षेत्र हमारे भारत का और वन आच्छादित क्षेत्र है, वो वन आच्छादित क्षेत्र जो है 24.56% है पूरे भौगोलिक क्षेत्र का।
हम्म। जी जी जी।
तो आप सोचिए कि 33.33% होना चाहिए, उसे 24.56% तो बहुत कम है,
बहुत ही
बहुत ही कम।
बहुत ही बहुत ही कम है, बहुत ही कम है।
चिंताजनक है विषय, बहुत ही कम है।
हाँ, तो ये और अगर हम पूर्वोत्तर राज्यों में आए तो एक समय था जब पूर्वोत्तर राज्यों में वन आच्छादित क्षेत्र 90 परसेंट होते थे, जिसमें मिजोरम का सबसे पहला नाम था।
हम्म। हम्म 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 हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ, लेकिन आज के डेट में जो पूरे पूर्वोत्तर राज्य हैं उनका वन आच्छादित क्षेत्र जो है वो सिर्फ साठ दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत ही रह गया है,
यहाँ पर भी घटता चला जा रहा है।
जी, जी, जी।
घटता चला जा रहा है।
जी।
हाँ, मैं पूरे पूर्वोत्तर की बात कर रही हूँ।
हम्म जी जी जी।
जी।
अगर हम आज देखें कि शीर्ष के पांच राज्य जो हैं जिनमें सबसे ज़्यादा वन आच्छादित क्षेत्र हैं, तो सबसे पहले नंबर पे आता है मिजोरम।
हम्म। हम्म हम्म।
जी।
मिजोरम आता है और जिसका तकरीबन 85 परसेंट वन आच्छादित क्षेत्र है।
क्षेत्र, जी।
दूसरे नंबर पे आता है आपका अरुणाचल प्रदेश, जहाँ 81 परसेंट है, और तीसरे नंबर पे हमारा मेघालय आता है जो कि 76 परसेंट है।
हाँ। चलिए। हम्म ये खुशी की बात है।
जी,
खुशी की बात है।
खुशी की
खुशी की बात है क्यों
हाँ हाँ
बात है, लेकिन हमें जागरूक होना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर भी वन बड़ी तेजी से कट रहे हैं।
हाँ। नहीं नहीं, लगभग सात सौ बावन वर्ग किलोमीटर एरिया का नुकसान हुआ है। वन क्षेत्र का सात सौ बावन वर्ग किलोमीटर एरिया का नुकसान हुआ है।
हम्म हम्म। का नुकसान हुआ है। तो हमारी जो भारतीय संस्कृति है और कहेंगे कि यहाँ के पूर्वोत्तर का लिए जनजातीय संस्कृति हमेशा से जागरूक रही है वनों के संरक्षण के लिए।
हम्म। हम्म। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
इसमें वन संरक्षण की एक परंपरा सी रही है।
बिल्कुल।
जैसे कि हमारे यहाँ हमेशा वेदों में उल्लेख है कि पूजा पाठ वृक्षों का होता था, उसका संरक्षण होता था,
हम्म हम्म।
जी, जी।
वन को वनराज कहते थे, है ना,
जी।
वन देवता होते थे।
वन देवता होते थे।
हाँ।
जी, जी, जी।
तो ऐसे ही ऐसे ही बताएंगे, चूँकि ये पूर्वोत्तर क्षेत्र में हैं और पूर्वोत्तर क्षेत्र के मेघालय राज्य से हैं, तो यहाँ पर के जो जनजाति है, परंपरा है,
हम्म हम्म हम्म।
जी।
तो यहाँ के वन के संरक्षण के लिए किस प्रकार से जो है जागरूक रही है, या इनके पूर्वज पहले से इस परंपरा को बना के उन्होंने रखा है जिसका पालन आप लोग अभी तक कर रहे हैं?
जी, जी मैम। तो यह है कि अ, हमारे यहाँ वन संरक्षण या पर्यावरण के संरक्षण जो है हमारे संस्कृति, हमारे संस्कार में ही है।
जी।
अ, मुझे याद है बचपन में कि मेरे माता या मेरे जो है नाना-नानी अ, पेड़-पौधों से जो है अ, बात करते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
अ, उसे जो है फल फूलने के लिए कहते हैं और यदि वो बीमार है या फिर जो है अ, मरने की स्थिति में है तो उसे उसकी जो है स्थिति के बारे में पूछते हैं, उसे जल्दी ठीक होने के लिए जो है कहते हैं।
हम्म हम्म।
और जब वो ठीक होता है या अच्छा से फल फूल लेता है तो हम बच्चों को जो है आनंद व्यक्त करने के लिए, अपनी खुशी जो है ज़ाहिर करने के लिए वहाँ पे नाचने के लिए कहते हैं। उसके साथ मतलब यह है कि हमने कभी जो है हमारे संस्कार में कभी अ, वन को या जो है पर्यावरण को अपने से अलग कभी नहीं देखा है।
हम्म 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 हम्म। जी जी जी।
जैसे आपने कहा है कि अ, मानवीकरण क्या है, वनराज जो है, वन देवता जो है हमने कहा, तो हमारे यहाँ पे भी यही अ, स्थिति है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जी।
पवित्र वनों की जो संक, संकल्पना है आपकी जनजाति में, उस पर थोड़ी सी बात करें, क्योंकि देश के या राज्य के अन्य राज्यों के लोग इसके बारे में नहीं जानते।
हुँ, जी मैम। तो अ, आप यहाँ के हैं, आप जानते ही होंगे कि यहाँ मेघालय के अनेक अ, गाँव, अनेक स्थान ऐसे होते हैं जो जिनके नाम जो है प्रकृति के किसी न किसी अ, अंगों से जो है मिला है।
हम्म हम्म।
जैसे अ, लाइट उमखरा हुआ अ, वा अ, जो है नोंगश्केन हुआ, नोंगजरी हुआ, ये ऐसे अनेक सार अ, स्थान अ, के नाम जो है जो प्रकृति के किसी न किसी अंगों से जो है उनको मिला है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और हमारे संस्कार, हमारे जो है अ, रीति-रिवाज का ही कारण है कि अ, यहाँ पे वनों की जो है अन, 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 अनेक प्रकार हैं।
जी जी जी।
जी, तो उनमें से जो है जो अ, का लाउकंतंग है, लाउकंतंग या लाउलिंगडो, ये दो जो है अ, वन इस प्रकार के है कि जो है धार्मिक अ, अनुष्ठानों से जो है इसका जो है अ, संबंध रखता है कि हमारे जो है आप उसमें जो है किसी भी प्रकार के अ, अपने मनमानी नहीं कर सकते वहाँ पे।
हम्म। संबंध है जी। हम्म हम्म।
जी, आप चाहे वहाँ से कुछ लाना चाहे, वहाँ पे कुछ ले जाना चाहे उस वन में, तो आपको अ, जो है अ, उसकी जो है अ, एक जो है उसको अपने मन से नहीं ले जा सकते, वहाँ पे बात करना पड़ेगा, उसे ठीक-ठाक जो है वो ले जा सकते हैं।
उनसे संबंध वो जो देवता हैं उनसे आपको अनुमति लेनी पड़ेगी।
जी। जी, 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 जी। जी, जी।
हम्म।
और दूसरी है का लाव अडोंग। लाव अडोंग यानी कि गाँव का ज़मीन है और गाँव के जो अ, गाँव के इसमें संरक्षण में आता है।
हम्म हम्म।
अ, भले वो ज़मीन गाँव के लोगों के लिए है, गाँव के ज़रूरत ज़रूरतों की पूर्ति के लिए है, लेकिन वहाँ पे गाँव का कोई भी सदस्य, गाँव का कोई भी आदमी अपने मनमानी वहाँ नहीं कर सकता है। गाँव यदि चाहे कि अ, जो है वहाँ पे अ, कुछ लकड़ी लेके काट सकता है वह उसका अ, उस वन का प्रयोग कर सकता है, तो लेकिन उसके कुछ शर्तें हैं।
हम्म हम्म।
यदि वो अ, लकड़ी काटता भी है, यानी पेड़ काटता भी है, तो उसको उसके बदले में अ, लगाना पड़ेगा।
हम्म। लगाना पड़ेगा।
उसके अ, जो है यदि वो उसका इस्तेमाल अ, करते हैं अपने आवश्यक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, तो जो है उसके संरक्षण भी उसकी ज़िम्मेदारी है।
ये तो ये तो सभी ये बात जो है आपने बहुत ही ज़्यादा काम की बात कही कि ये अन्य राज्यों को सुनना चाहिए कि आप अगर वन वन में से वृक्ष काटते हैं
जी। जी। जी।
हम्म।
तो आप उसे लगाइए और
लगाइए।
लगाइए, जी।
उसकी देखभाल भी कीजिए।
यही
जी, जी।
हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल रिसाइकलिंग होनी चाहिए उसकी।
हम्म हम्म।
जी।
जी, आप कुछ कह रहे थे, मैंने बीच में
हम्म।
जी, जी।
बात कर।
हाँ, ए ऐसे अनेक प्रकार के वन हैं, का लाव आडोंग की लाव कंतंग जो है अ, का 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 रिकूर जो है, का रिसेंग जो है, ऐसे बहुत सारे जो है अ, हमने वनों को अ, अलग-अलग अ, गट में रखा है ताकि उसके संरक्षण कर सके, ताकि कोई भी आदमी या कोई भी मनुष्य उसका जो है अ, मनमानी ना कर ना कर सके।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
जी।
अच्छा, ये मान्यता भी है कि जो जहाँ पे वन है, पवित्र वन है, तो वहाँ पर उनके जो देवता हैं वो ग्रामीण इलाके जितने लोग हैं उनकी रक्षा करते हैं, संकटों से बचाते हैं, ऐसी कोई मान्यता है?
जी। ऐसे ऐसे मान्यता है, ऐसे विश्वास है हमारे यहाँ कि जहाँ पे जो लाउकंटंग है, जो पवित्र वन है, तो वह पूरे गाँव के जो है रक्षा भी करता है।
हम्म। हम्म हम्म।
जी।
तो यहाँ पर जो है किस प्रकार से आपने बताया, एक तो वन जो है किस प्रकार से जनजातीय संस्कृति के साथ जुड़ा हुआ है, अभिन्न अंग है।
जी, जी। जी।
ऐसे कहते हैं कि वृक्ष और पेड़ पौधे भी जो है वनस्पति शास्त्र में कहते हैं कि वो जीवित प्राणी के समान बातचीत करते हैं।
बिल्कुल, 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 हाँ।
जी, जी, जी।
तो आप ये देखिए कि कितना हम जनजातीय जो संस्कृति है, जिसको कि हम कहते हैं कि प्राचीन संस्कृति, आदिवासी संस्कृति है, वो कितने जागरूक हैं पूर्वज की है कि उन्होंने कथा कह रहे हैं कि
हुँ, हुँ। हुँ। बिल्कुल।
जी, जी।
नाना नानी दादा दादी वृक्षों से बात करते थे,
हुँ, हुँ। बात
बात करते थे, जी।
यानी उन्हें पता था कि ये इसी प्रकार से महसूस करते हैं
करते थे, हाँ। हाँ,
जी, जी।
संवेदनाओं को
हाँ।
जी।
जैसे हम मानव महसूस करते
जैसे हम करते
जी।
हैं।
हैं, बिल्कुल सही।
यदि मैं गलत नहीं हूँ तो जगदीश चंद्र बोस, जेसी बोस ने ये प्रूव कर दिए हैं, यदि मैं गलत नहीं हूँ तो।
हम्म हम्म।
जी, जी।
नहीं नहीं, वनस्पति शास्त्र में माना जाता है।
हुँ।
जी।
जी, उनकी अपनी भाषा होती है।
जी। हम्म हम्म।
जी।
वो हमारे तरीके से चल फिर नहीं सकते हैं, लेकिन वो झूम सकते हैं। वो हवाओं के साथ वो अपने दिशाओं को भी बदल सकते हैं।
जी, जी।
अपने ही जगह पे, अपने स्थान पे रहते हुए ही कर सकते हैं ये काम।
जी, जी।
और दूसरा जो है वनों के साथ और नदी, नदी को लें, क्योंकि
हुँ।
जी।
हमारे मेघालय में सबसे भारत की एक स्वच्छ नदियों में से एक नदी जो पारदर्शी नदी उमगोट है,
हुँ, हुँ।
जी, जी,
है ना। और सबसे स्वच्छ जो है गांव है मौलीलोंग,
मौलीलोंग,
मावलिननॉन्ग, जी, जी।
एशिया का।
एशिया
जी, जी।
हाँ, उस पर थोड़ा बता दीजिए हमारे दर्, हमारे दर्शकों को।
का, हाँ।
हाँ, तो ये जो ब स्वच्छ ग्राम या फिर जो है स्वच्छ नदी, ये अ, गाँव के जो है अ, कोशिश, गाँव के प्रयत्न के अ, जो है फल जो है के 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 कारण हुआ है कि उन्होंने कोशिश की है कि जो है अपने प्रकृति को, अपने आसपास के वाताव वातावरण को हम जैसे अपने आप को स्वच्छ रख रखने की कोशिश करते हैं, जो है हाइजीनिक रखने की कोशिश करते हैं, अपने आसपास के वातावरण को भी उसी प्रकार हम जो है स्वच्छ रखने की कोशिश करें।
हम्म। स्वच्छ।
तो अ, मैं समझता हूँ कि सिर्फ मावलिननॉन्ग ही नहीं या सिर्फ अ, वहाँ उमंगत ही नहीं, बल्कि भारत के या पूरे विश्व के कोई भी जो है नदी, कोई भी गाँव स्वच्छ हो सकते हैं यदि आप जो है उसे अपने जो है अ, आप जिसे अ, अपने आप को स्वच्छ रखने की कोशिश करते, अपने आसपास के वातावरण को भी स्वच्छ अ, रखें।
स्वच्छ किया जा सकता है, बिल्कुल।
हाँ, क्योंकि इसमें विशेष खास बात ये है सिंह कि ऐसा देश के अन्य भागों में हमें नहीं मिलता कि यहाँ पे सामूहिक सफाई स्वच्छता अभियान
जी। जी। जी, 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 जी।
हुँ,
है
जी।
हुँ।
जो कि परंपरा से चली आ रही है।
हुँ।
प जी, जी।
तो सामूहिक जो स्वच्छता अभियान और सामूहिक वनों का संरक्षण,
हुँ।
जी।
ये यहाँ की खासी जनजातीय संस्कृति का एक अभिन्न अंग है।
जी।
इनकी कम्युनिटी सर्विसेज़ में ही आता है।
अभिन्न अंग है, जी।
हाँ।
जी, जी।
हाँ, पूरी कम्युनिटी इसके लिए ज़िम्मेदार होती है।
जी।
हम्म।
चाहे सफाई हो, चाहे वनों का संरक्षण हो, चाहे नदी की सफाई हो, मेरे ख्याल से पूरी कम्युनिटी इसमें बराबर का योगदान करती है, जो कि अन्य राज्यों को सीखना चाहिए।
जी। जी, जी। जी, जी। जी।
हम्म हम्म।
भारत के अन्य राज्यों को हमसे इनसे सीख लेनी चाहिए। मेघालय से या और भी किसी पूर्वोत्तर, सिक्किम में बहुत सारी पवित्र नदियाँ हैं, बहुत सारी पवित्र नदियाँ
हम्म
जी, जी।
हैं और वो लो, वो लोग उनका संरक्षण करते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
वहाँ का डोम्पा फॉरेस्ट बहुत ही पवित्र जंगल माना जाता है।
जी।
हम्म हम्म।
तो इस तरीके से हमारे मेघालय में भी तकरीबन अगर मैं गलत नहीं हूँ सिंह जी तो seventy nine to eighty sacred groups हैं यहाँ पे।
जी, जी। जी। लेकिन वो जो है अभी कम होते जा रहा है क्योंकि जो है लोगों की मान्यता जो है उससे जो है दूर लोग उससे दूर होते जा रहे हैं।
हाँ, बिल्कुल। दूर होते जा रहे हैं।
जी।
ऐसा क्यों है? ये बहुत अच्छा अच्छा मुद्दा उठाया, ऐसा क्यों है?
जी, जी।
क्योंकि मैं जो हूँ यहाँ के पवित्र जंगल की जो संकल्पना थी, है अभी भी, तो वहाँ से ये कहा जाता था कि आप एक भी लकड़ी वहाँ से या कोई भी चीज़ उठा के लाएं तो कुछ ऐसा अनिष्ट होगा कि आपको फिर से रखना पड़ेगा।
जी। जी, जी। जी। जी।
हाँ।
लेकिन अब लोग दूर क्यों होते चले जा रहे हैं?
अ, मेरे ख़्याल से जो है जो विचारधारा में परिवर्तन जो या जो है उम, विचारधारा में परिवर्तन ये इसका बहुत बड़ा कारण है।
हम्म हम्म। कि जो मूल संस्कृति आपकी थी उससे हट करके लोग दूसरे विचारधाराओं को।
जिस जी, जी, जी। उससे उससे हट करके दूसरे विचारधाराओं को अपना रहे हैं।
हम्म।
जो हम जिस अ, पेड़-पौधों को अ, अपने अ, परिवार का हिस्सा या भगवान मानते थे, आज वो लोग उन्हें जो है केवल पेड़-पौधे, केवल जो है पत्थर ही मान रहे हैं। इसका अ, मुझे लगता है बहुत बड़ा कारण इसके लिए।
बहुत अच्छा। अच्छा, चलते चलते आप क्या सुझाव देना चाहेंगे संक्षेप में, दोनों से मैं चाहूँगी।
मेरे हिसाब से तो जो जो अ, हमारे पूर्वज हमारे लिए एक स्वच्छ वातावरण छोड़ के गए थे, नदियाँ स्वच्छ थीं, अ, वन आच्छादित क्षेत्र भी ज़रूरत से ज़्यादा जितना होना चाहिए अनुपात में थे, तो हमें भी अपने आने वाले बच्चों के लिए वही छोड़ के जाना चाहिए।
चैताली जी।
जी।
उसके लिए हमें वृक्षारोपण अभियान में ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा लेना चाहिए और दूसरों को अ, बोलने से पहले स्वयं हमें ये कार्य करना चाहिए।
जी।
ए सिंह जी, आप क्या सुझाव देना चाहेंगे?
मैं तो यही अ, कहना चाहूँगा कि कम से कम यदि आपका विचारधारा भी बदले है या आप किसी और विचारधारा को मानते भी हैं, ठीक है। लेकिन कम से कम पर्यावरण या वनों के लिए या कम से कम ऑक्सीजन के लिए तो आप जो है अ, अपने रूट में आइए, अपने मूल संस्कृति में फिर से आइए।
हम्म,
जी।
बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ।
क्योंकि वनों की कोई वन जो है या प्रकृति जो है वो पूरे मानव जाति के लिए किसी
जी, जी, जी।
बिल्कुल, बिल एक
जी, किसी विचारधारा
विचारधारा की नहीं है,
विचारधारा की नहीं है,
के नहीं है।
क्योंकि प्राणवायु का संकट पूरे विश्व को है,
बिल्कुल, हाँ।
जी।
हाँ।
चाहे वो किसी भी विचारधारा, धर्म, संस्कृति,
हाँ।
जी, जी, जी।
संप्रदाय का हो।
जी।
बिल्कुल, बिल्कुल, सही कह रही हैं आप।
बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छा एक परिचर्चा रहा, क्योंकि इस पर जितनी बात की जाए उतना कम है
हुँ। जी, हाँ।
उतना कम है, जी।
उतना कम है, उतना कम।
और जितनी चर्चा बढ़ रही है उतने विचार आते चले जा रहे
आते
आते जाते जाते, जी।
हैं, लेकिन समय की सीमाएं हैं।
चले जा रहे हैं, बिल्कुल। जी, हुँ।
ऐसा इस इस कार्यक्रम को जो है हमें समय की सीमाओं पर बांधना पड़ेगा।
बिल्कुल।
जी।
तो हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि ये ये हमारा मानव शरीर ही प्रकृति से निर्मित है।
जी।
बिल्कुल, बिल्कुल।
क्षितिजल पावक गगन समीर, और हम सब इनकी संतानें हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
अब समय आ गया है कि अब हम जाग जाएं, जैसा कि आप
जाग
हुँ, हुँ।
लोगों ने बताया।
जाए, जी।
हमारे जीवन का प्राणवायु अर्थात ऑक्सीजन देने वाला जो है वो वृक्ष है,
हुँ।
जी।
हुँ।
वृक्ष है। और यहाँ पर मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूँगी कि पेड़ और वृक्ष में अंतर है।
हुँ।
जी।
पेड़ जो है उस पे पत्तियां नहीं होती, वो सूखा होता है।
जी, जी, जी।
हुँ।
वृक्ष जो है हरे भरे होते हैं।
हरे-भरे होते हैं, जी।
हरे-भरे होते हैं, हाँ।
हमें फूल, पत्ती और हरे भरे वृक्षों से इस पृथ्वी को सजाना है।
जी।
बिल्कुल।
और वृक्ष जो है केवल वृक्ष नहीं, बल्कि ये समझिए कि हमारे ऑक्सीजन के सिलेंडर हैं, जिसका
जी।
बिल्कुल।
कोई भी मूल्य नहीं है, थोड़ी देखभाल करने की आवश्यकता है, है ना।
जी, जी। जी।
और इसको बिना किसी मूल्य के प्रकृति ने हमें प्रदान किया है।
जी।
तो दोस्तों, कहा भी गया है कि कहते हैं कि वृक्ष कबहू नहीं फल भके, नदी न संचय नीर, परमारथ के कारणे साधु धरा शरीर। रहीमदास जी ने कहा है, वृक्ष
बिल्कुल सही बात है।
बिल्कुल सही बात।
अपना फल स्वयं नहीं खाते, नदी अपना पानी स्वयं नहीं पीती,
हुँ। स्वयं नहीं पीती है।
स्वयं नहीं पीती, जी।
परोपकार करती है।
हुँ।
तो जो हमारे ऊपर परोपकार करते हैं तो हमारा भी कर्तव्य बनता है कि हम उन वृक्षों की देखभाल करें, प्रकृति अपनी माँ को
हुँ।
जी।
हमेशा संभाल के रखें कि और आने वाली जो संतानें हैं उनको भी ऐसी हरी भरी धरती छोड़ करके जाएं।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ, बिल्कुल।
आज की जो चर्चा, हमारी जो यात्रा थी वो बहुत ही सुखद और बहुत ही ज़्यादा जागरूकता फैलाने वाली थी और बहुत सारी बातें पता चली। हमारे दो मेहमान, चैताली जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ईश सिंह जी आपका
जी। धन्यवाद।
जी, जी।
बहुत बहुत धन्यवाद अपना मूल्यवान समय देने के लिए।
धन्यवाद।
अब धन्यवाद।
बहुत-बहुत धन्यवाद अनीता जी, बहुत-बहुत धन्यवाद।
अब आपकी अनीता पंडा आपसे विदा लेती है, आपसे पुनः मुलाकात होगी। आप स्वस्थ रहें और अपना ख्याल रखें। नमस्कार।
नमस्कार।